हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे चैनल Eduluminescence पर। आज मैं लेकर आई हूँ cancer का पार्ट टू। पार्ट वन में मैंने बताया था कि cancer का जो pathogenesis है उसमें चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। पहली होती है uncontrolled cell growth, avoidance of apoptosis, angiogenesis और मेटास्टेसिस। तो इन चार चीज़ों में, इन चार स्टेप्स में से आज हम पढ़ने वाले हैं दो स्टेप। पहली वाली एक सेल ग्रोथ और दूसरा apoptosis का अवॉइडेंस। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो क्योंकि आपको सेल ग्रोथ पढ़नी है तो सेल ग्रोथ शुरू कैसे होगी, कैसे होती है सेल ग्रोथ? सेल ग्रोथ होती है सेल साइकिल की वजह से। जब एक सेल डिवाइड होकर अपनी डॉटर सेल्स बनाती है तो उसे हम कहते हैं सेल साइकिल। तो वो हम पहले पढ़ लेते हैं बेसिक, तब हमें आगे की कहानी समझ आएगी। तो सेल साइकिल क्या है? जब एक सेल बनी उसके बाद उसके celldeath तक की कहानी या उससे अलग कोई उसकी डॉटर सेल्स बनती हैं उसकी कहानी जो है वो है सेल साइकिल। सेल साइकिल में दो फेजेस हो, हो सकती है। पहली है इंटरफेज और दूसरा है सेल डिवीजन। इंटरफेज ये पूरा हिस्सा जो आपको दिख रहा है ये पूरा समझ लीजिए इंटरफेज है। इंटरफेज के अंदर तीन और अलग-अलग फेजेस होती हैं। क्या होती है वो तीन अलग-अलग फेजेस? सबसे पहले होती है जी वन फेज, फिर होती है एस फेज, फिर होती है जी टू फेज। ठीक, मैं यहाँ पर सभी लिख देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। इसकी तीन फेजेस हो जाएगी। जी वन जिसे हम कहेंगे गैप वन फेज, कई लोग इसको ग्रोथ फेज भी कहते हैं। तो G one phase, S phase, G two phase. G one phase में ये हम कह सकते हैं जी वन और जी टू जो है प्रिपरेटिव टाइप की जो कहना चाहिए स्टेप्स हैं, इसमें प्रिपरेशन होगा सेल डिवीजन और सेल साइकिल कंप्लीट होने के लिए। एस फेज में सिंथेसिस होगा डीएनए का, और सेल डिवीजन फेज में क्या होगा, जो सेल है अपने आप को इस तरीके से प्रिपेयर कर लेगी कि वो डिवाइड हो जाए और एक सेल की दो सेल्स बन जाए। तो जो सेल डिवीजन वाला पोर्शन है उसे हम कहते हैं एम फेज। एम फेज में मेनली होता है आपका माइटोसिस। इसमें चार और फेजेस होती हैं। पहली फेज होती है प्रोफेज, फिर होती है मेटाफेज, फिर होती है एनाफेज और लास्ट होती है टेलोफेज। तो ये चार फेजेस होती है एम फेज के अंदर, यानी कि माइटोसिस के अंदर। तो इस तरीके से सेल डिवीजन यहाँ होता है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर सेल डिवीजन में ऐसी क्या दिक्कत आ जाती है कि tumour इतना ज़्यादा ग्रो कर जाता है। तो उसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि नॉर्मल रेगुलेशन कैसे होता है सेल डिवीजन या सेल साइकिल का। तो सेल डिवीजन या सेल साइकिल का अगर आपको रेगुलेशन आपके बॉडी में होना है तो वो दो चीज़ों से हो सकता है। पहले होते हैं साइक्लिन्स, दूसरे होते हैं सी डी सी डी केज यानी साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेज।
तो ये क्या करते हैं, ये दोनों आपस में जुड़कर कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं और सेल साइकिल का प्रोग्रेशन कराते हैं। और प्रोग्रेशन कैसे, ये दो चेक पॉइंट्स पर काम करते हैं। चेक पॉइंट्स बोले तो जी वन फेज जब जी एस फेज में एंटर करती है तो वो एंटर करेगी या नहीं करेगी, और सब कुछ ठीक है तो ही करेगी, ये चीज़ डिसाइड करते हैं कुछ रेगुलेटर्स। वही रेगुलेटर्स हैं, समझ लीजिए साइक्लिन, सी डी केज और, और भी अभी आएंगे आगे। तो चेक पॉइंट वन जो होता है वो होता है आपका जी वन और एस के बीच, और चेक पॉइंट टू होता है जी टू और एम के बीच। बात कर रहे हैं, ये तो था बेसिक्स जो कि सेल ग्रोथ रिलेटेड था। अब बात कर रहे हैं कि एक्टिवेशन ऑफ सेल ग्रोथ, या हम बोल सकते हैं कि ज़्यादा सेल ग्रोथ किस तरीके से हो रही है किसी tumour के कारण, कि एक सेल जो है वो इतनी सारी सेल बना ले रही है कि आपका tumour ही फॉर्म हो जाता है। तो इसका एक सीधा साधा कारण ये है कि वैसे तो आपकी सारी सेल्स नॉर्मल ही थी, पर एक सेल कुछ एबनॉर्मल थी, यानी उसमें म्यूटेशन हो गया था। कैसा म्यूटेशन? उसने खुद ही को, खुद ही के आ, कुछ ग्रोथ फैक्टर्स रिलीज़ किए, वो ग्रोथ फैक्टर्स इसी में जाके काम कर रहे थे और इसका सेल डिवीजन बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे थे, और ये सेल डिवाइड होती गई, इसके जैसी और सेल्स बनती गई। तो ये क्या हुआ, ये एक तरीके का ऑटोक्राइन स्टिमुलेशन हो गया। सेल्स ने, सेल ने खुद ही ग्रोथ फैक्टर्स बनाए और फिर वही ग्रोथ फैक्टर्स जो है उसके डिवीजन का काम करने लगे। तो ये एक ऑटोक्राइन स्टिमुलेशन है जिसकी वजह से एक सेल बहुत सारी सेल्स बना लेती है अपने जैसी। अब क्योंकि इसमें एक में म्यूटेशन था तो सब में म्यूटेशन होगा और सभी मिलकर के एक बड़ा सा tumour फॉर्म कर लेगी। अब ये चीज़ कैसे हो सकती है, कौन है वो ग्रोथ फैक्टर जो ये प्रॉब्लम क्रिएट करवा रहे हैं? तो जैसे कि टी जी एफ अल्फा है। टी जी एफ अल्फा किस केस में, हेपेटोसेलुलर cancer के केस में। P D F sorry P D G F lung cancer के केस में। फिर नेक्स्ट जो है, अब ये तो है ग्रोथ फैक्टर्स, कुछ रिसेप्टर्स भी होते हैं जिन पे कुछ फैक्टर्स आके बाइंड होते हैं और ये रिसेप्टर्स ग्रोथ को बढ़ाने का काम करते हैं, सेल ग्रोथ को बढ़ाने का काम करते हैं। जैसे कि E G F R, E G F R जब ओवर एक्सप्रेस्ड होने लगे, मतलब बहुत ज़्यादा काम करने लगे ये रिसेप्टर, तो लंग cancer हो जाता है। एच ई आर टू और न्यू रिसेप्टर की वजह से ब्रेस्ट cancer हो सकता है। तो ये जो कुछ ग्रोथ फैक्टर्स और कुछ रिसेप्टर्स हैं जिनके ओवर एक्सप्रेशन के कारण आपके सेल्स में बहुत ज़्यादा क्या हो सकता है, ग्रोथ हो सकती है और वो ग्रोथ आगे चल के tumour का रूप ले सकती है। अक्सर ऐसा होता है ऑटोक्राइन स्टिमुलेशन इस हद तक बढ़ जाता है कि इन रिसेप्टर्स को किसी लिगेंड की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है।
वो खुद ही से क्या करते हैं, अपना काम करते रहते हैं। अब बात आती है कि आखिर ये रिसेप्टर्स ऐसा क्या काम करते हैं कि ग्रोथ बढ़ जाती है, मतलब एक सेलुलर लेवल पे, केमिकल लेवल पे कुछ तो करते होंगे। तो जो ई जी एफ आर और एच ई आर टू और न्यू रिसेप्टर्स होते हैं वो एक्टिवेट करते हैं RAS RAF MAP kinase pathway को। यहाँ पर मेरा कैमरा बहुत फ्लक्चुएट हो रहा है तो प्लीज़ इसको माइंड मत कीजिएगा। हाँ, तो RAS RAF MAP kinase pathway ये क्या चीज़ है? मैप काइनेज, मैप क्या है? माइटोजन एक्टिवेटेड प्रोटीन काइनेज है ये। अब माइटोजन क्या है? माइटो यानी माइटोसिस समझ लीजिए, और जन मतलब उससे रिलेटेड एजेंट, तो माइटोसिस कराने वाला एजेंट है ये। ये एक तरीके का एक्स्ट्रा सेलुलर लाइगेंड है जो क्या करता है, आपके सेल पर प्रेजेंट रिसेप्टर से बाइंड होता है और एक्टिवेट करता है सेल साइकिल को, जैसे कि साइक्लिन्स करते थे, कुछ वैसा ही ये भी है, पर इसके काम करने के तरीके कुछ अलग हैं। तो अब होता क्या है, जब सेल साइकिल प्रोसीड हो रहा होता है, अब जैसा कि हमको पता है कि सेल साइकिल के अंदर अलग-अलग चेक पॉइंट्स हैं और अलग-अलग फेजेस हैं, तो जी वन, एस, जी टू और एम, ये कुछ फेजेस हो गई। तो ये जो माइटोजन होते हैं इनका क्या काम होता है, ये इस चेक पॉइंट पर, कौन से, G one S check point पर काम करते हैं, या हम कह सकते हैं इससे पहले काम करते हैं। इसे हम कुछ ऐसे समझ सकते हैं कि जो माइटोजन होते हैं वो एक्स्ट्रा सेलुलरली समझ लीजिए सेल पर बाइंड हुए अपने रिसेप्टर पर, उसके बाद होता क्या है, वो डिसाइड करते हैं कि ये जो सेल है जिससे हम बाइंड हुए हैं वो आगे सेल साइकिल प्रोसीड कर सकती है या नहीं कर सकती है। तो अगर वो प्रोसीड कर सकती है तभी जो माइटोजन है उस सेल को जी वन से एस फेज में प्रोसीड होने देते हैं। तो फिर क्या होता है, फिर उसके बाद ये काम हो गया, एस फेज में वो चली गई, उसके बाद आपके साइक्लिन सी डी केस जो है वो अपना काम करते हैं चेक पॉइंट टू पर, वो उनकी एंट्री करने देते हैं एम फेज में यानी माइटोसिस फेज में। तो ये क्या है, एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं कि अगर सेल उस लायक है, उतनी काबिल है कि वो आ, सेल साइकिल के लिए प्रोसीड कर सकती है तो ही वो उसको करने देते हैं। ये इनके काम करने का तरीका है, किसका, माइटोजेंस का, ठीक है। तो अब इन माइटोजेंस का क्या रोल हुआ यहाँ पर, अगर मान लीजिए कि ये सेल इस लायक नहीं है और उसमें कोई डीएनए डैमेज है या कुछ भी है, तो वो जी नॉट फेज या हम कह सकते हैं जी ज़ीरो फेज में चली जाएगी और सेल की डेथ हो जाएगी, ठीक है। ये कायदे में काम होना चाहिए। तो अब ये जो मैकेनिज्म है या ये जो पाथवे है, इसका सेल ग्रोथ में कैसे यूज़ है, ठीक है। मैप काइनेज ने तो ये काम किया कि उसको प्रोसीड कैसे करने दिया, ये सब हमने जाना, लेकिन काम ये कैसे कर रहा है, ये जो पाथवे है ये किस तरीके से काम करता है, इसमें रैस क्या है, रैफ क्या है, ये हम जानते हैं।
तो ये है समझ लीजिए ब्लू कलर का जो मैंने बनाई है माइटोजन, और ये जो है माइटोजन का रिसेप्टर है जो मैंने सेल के सरफेस पर बनाया। सपोज माइटोजन जो है वो अपने एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर पे जाके बाइंड हुआ, वो एक्टिवेट करेगा किसको, रैस को। रैस जो है वो एक तरीके के प्रोटीन्स हैं जो एक्सप्रेशन करेंगे और आगे चल के किसकी सिंथेसिस को बढ़ाएंगे, रैफ की सिंथेसिस को बढ़ाएंगे। और फिर नेक्स्ट ये जो सर्किट है ये कुछ इस तरीके से काम करेगा कि फॉस्फोराइलेशन होगा और आगे चल के मैप बनेगा, ठीक है, माइटोजन एक्टिवेटेड फॉस्फोकाइनेज, ठीक है। और ये जो है सॉरी प्रोटीन काइनेज, फॉस्फोकाइनेज नहीं। और ये जो है ये क्या करेगा, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को एक्टिवेट करेगा। ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को एक्टिवेट करने से क्या होगा कि कुछ ऐसे स्पेसिफिक एम वाई सी टाइप के ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को एक्टिवेट करेगा जिससे ट्रांसक्रिप्शन प्रॉपरली होगा। तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, ये जो प्रोसेस है ये प्रोग्रेशन में ज़रूरी है। और यहाँ पर होता क्या है कि कोई भी स्टेप यहाँ पर सर्किट को ऑन ऑफ करने का काम कर सकती है, और अगर उसमें ज़रा भी म्यूटेशन हुआ तो पूरा सर्किट रुक जाएगा और जो सेल साइकिल का प्रोग्रेशन होना है या नहीं होना है वो चीज़ पूरी ख़राब हो जाएगी। तब नेक्स्ट आता है अवॉइडेंस ऑफ apoptosis, कि जो सेल्स है जो tumour बना रही है उसमें celldeath यानी प्रोग्राम्ड celldeath जो है apoptosis वो कैसे कम से कम हो रहा है। तो उसमें इन्वॉल्वमेंट है आरबी प्रोटीन का, टीजीएफ बीटा का, B C L two family का, बैक्स, बैक और पी टी ई एन का। इन सभी चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट है apoptosis के अंदर। अब वन बाय वन जानते हैं कि सबका इन्वॉल्वमेंट कैसे है, सबका क्या-क्या काम है। सबसे पहले शुरू कर रहे हैं आरबी प्रोटीन यानी कि रेटिनोब्लास्टोमा प्रोटीन का, इसको आरबी प्रोटीन कहा जाता है शॉर्ट में। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि आरबी प्रोटीन जो है कैसे काम करता है, जैसे कि ये सेल साइकिल है, जी फेज़ है, एस फेज़ है, सेम चीज़ चेक पॉइंट वाली कहानी आ गई यहाँ पर भी। जो आरबी प्रोटीन है वो बाइंड होकर किसको इनहिबिट करता है, E two F D P transcription factor को। ये E two F D P एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, आरबी प्रोटीन उसको रोक देता है। उसको रोकने से क्या होता है, ये इनहिबिट करता है आपके सेल साइकिल को या प्रोग्रेशन को इनहिबिट कर देता है। किसके प्रोग्रेशन को? सेल साइकिल के प्रोग्रेशन को ये इनहिबिट कर देता है। तो इससे क्या होता है, ये सेल आगे की कहानी हो ही नहीं पाती, अरेस्ट हो जाता है उसका बीच में और सेल साइकिल रुक जाता है और ये जो सेल है आपकी सेल, इसकी celldeath हो जाती है। तो अब होता क्या है, किसी म्यूटेशन के कारण आरबी प्रोटीन जो है काम नहीं करेगा तो सेल में apoptosis होगा नहीं। नेक्स्ट कौन है? T G F beta. T G F beta बोले तो ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा जो है वो भी apoptosis कराने के लिए मदद करता है। किस तरीके से वो काम करता है? आरबी प्रोटीन के एक्टिवेशन का। आरबी प्रोटीन जो अभी हमने पढ़ा रेटिनोब्लास्टोमा, वही है आरबी प्रोटीन। ये क्या करता है? उसके काम को रेगुलेट करता है। उसका काम रेगुलेट होगा तो ऑटोमेटिकली जो आपकी सेल होगी वो क्या करेगी? apoptosis कर देगी और उसकी celldeath हो जाएगी, जिसकी वजह से जो आ, आपके बॉडी के अंदर फजूल सेल्स हैं, जैसे कि जिनमें डीएनए ख़राब है या जिनमें किसी तरीके की कमी है और जो कि हेल्दी नहीं है एक्चुअली, जो बीमार सेल्स हैं वो मर जाएगी इसके मदद से। तो ये भी है आरबी प्रोटीन्स को एक्टिवेट करने में काम करता है। नेक्स्ट है B C L two family. B C L two family कौन है? B cell lymphoma two family. ये प्रोटीन्स की एक पूरी फैमिली है जिसमें अलग-अलग किस्म के प्रोटीन्स आते हैं और कुछ फंक्शंस परफॉर्म करते हैं और ये सारे फंक्शंस apoptosis रिलेटेड ही होते हैं। इनका काम कैसा है ये समझते हैं। तो जो बी सी एल फैमिली है ये माइटोकॉन्ड्रिया में आउटर मेम्ब्रेन में रहती है। ये लोकलाइज कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन में। ठीक है, यहाँ पर मैं जो ड्रॉ कर रही हूँ माइटोकॉन्ड्रिया और ये इसका आउटर मेम्ब्रेन, यहाँ पर है ये B C L two family. इस B C L two family का काम क्या होता है? इसका काम होता है इनहिबिट करना किसको? प्रो एपोप्टोटिक सिग्नल्स को। मतलब कि अगर कोई सेल्स जो सेल्स जो है जिसमें apoptosis होने वाला है उससे पहले कुछ सिग्नल्स होंगे, तो वो जो सिग्नलिंग हो रही है उसको रोकने का काम करती है B C B C L two family. तो इसके वजह से क्या होगा, जो सेल है वो apoptosis नहीं कर पाएगी। तो ये किस, अब ये जो चीज़ है इसकी वजह से क्या होगा, सेल जो है apoptosis नहीं कर पा रही है, ठीक है, मतलब कि ग्रो कर रही है।
तो अब इन केस ऑफ cancer और tumour, तो ऐसा म्यूटेशन हुआ कि बी सी एल टू का लेवल इंक्रीज हो जाएगा और जो सेल्स है वो apoptosis कर ही नहीं पाएगी, वो तो नॉन स्टॉप सेल साइकिल ही परफॉर्म करती रहेगी। फिर नेक्स्ट आते हैं बैक्स एंड बैक। ये भी B C L two family के ही अलग अलग प्रोटीन्स हैं, बैक्स एंड बैक। ये दोनों का क्या काम होता है? ये दोनों सबसे पहले ये क्या है, उसी की फैमिली के हैं, B C L two family, जो कि क्या है, B cell lymphoma two family. बहुत सारे अलग अलग किस्म के प्रोटीन्स आते हैं। इनका का, इन दोनों का काम जस्ट उलट है किसका, B C L two. B C L two क्या कर रहा था, apoptosis को एनी how रोक रहा था, और उसकी यही काम, उसका यही काम जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो apoptosis रुक जाएगा उन स्पेसिफिक सेल्स में, और वही सेल्स जो है आगे चल के tumour बना लेगी। अब बैक्स जो है वो क्या करता है, बैक्स क्या है, पहले तो B C L two associated X protein है। इसका क्या काम होता है, ये प्रेजेंट होता है कहाँ, साइटोसोल में। साइटोसोल में प्रेजेंट होता है, बट ये अपना काम कहाँ जाकर करता है, माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर करता है। तो यहाँ समझ लीजिए साइटोसोल में ये प्रेजेंट है, और अब ये क्या करेगा, ये किसके साथ रिएक्ट करेगा या किसके साथ बाइंड होगा, बी सी एल टू के साथ में ये एक कॉम्प्लेक्स बनाएगा। और ये कॉम्प्लेक्स कैसा कॉम्प्लेक्स होगा, हेट्रोडाइमर होगा। और ये हेट्रोडाइमर कहाँ जाकर, माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के काम करेगा, apoptosis एक्टि-, को एक्टिवेट करेगा, तो एपोप्टोटिक एक्टिवेशन करने का काम करता है। तो हुआ ना जस्ट उलट ऑफ बी सी एल टू, तो ये जो है उसका जस्ट उलट काम करता है। तो अब जिन लोगों को म्यूटेशंस हैं या जिनको cancer हो रहा है, उन लोगों में इसका लेवल डाउन होगा या इसकी एक्टिविटी कम हो जाएगी म्यूटेशन के कारण। तो apoptosis जो एक्टिवेट होना चाहिए था वो एक्टिवेट नहीं होगी और सेल ग्रोथ चलती रहेगी, सेल साइकिल चलती रहेगी, जिसकी वजह से नए नए सेल्स तो बनते रहेंगे, लेकिन जो बीमार और अनहेल्दी सेल्स हैं उनका apoptosis नहीं होगा। फिर नेक्स्ट चीज़ आती है बैक। इसमें एक बैक है, एक बैक है। बैक क्या है? बैक है B C L two homologous antagonist killer. हाँ, तो इसका क्या काम होता है इस एंटागोनिस्ट किलर का, ये भी जस्ट उसका वैसा ही है, बी सी एल टू का उल्टा काम करने वाला होता है ये। इसका काम होता है induce V D A C. V D A C क्या है? वोल्टेज डिपेंडेंट एनायन चैनल। ये वो चैनल्स हैं जो आउटर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया पर प्रेजेंट होते हैं और इनका काम क्या होता है, जब apoptosis करना होता है तो वहाँ पर सबसे पहले किसको रिलीज़ करना ज़रूरी है। अगर आपने apoptosis का, अ, जो है पाथवे पढ़ा होगा पूरा कैसे काम करता है, तो उसमें आपने कैस्पेसेस नाम के एंजाइम के बारे में पढ़ा होगा। तो वो एंजाइम्स जो है वो apoptosis करवाते हैं। उनको अगर एक्टिवेट होना है तो उनके एक्टिवेशन के लिए साइटोक्रोम सी चाहिए, और साइटोक्रोम सी अगर साइटोसोल में चाहिए तो वो कहाँ से आएंगे? वो आएंगे माइटोकॉन्ड्रिया से। और माइटोकॉन्ड्रिया से रिलीज ऑफ साइटोक्रोम सी कैसे होगा? वो तब तक नहीं होगा जब तक कि वी डी ए सी चैनल्स जो हैं वो एक्टिवेट नहीं हो जाती। उनके एक्टिवेट होने से साइटोक्रोम सी रिलीज होगा, फिर उससे कैस्पेसेस आएंगे, फिर उसके बाद apoptosis होगा। तो जो बी ए के है उनका लेवल कम होने के कारण या उनका काम कम होने के कारण भी apoptosis रुक सकता है। फिर नेक्स्ट आते हैं P T E M. P T E M जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है apoptosis के लिए। इसका फुल फॉर्म क्या है? फॉस्फेटेज एंड टेंसिन होमोलॉग। ये पी टी ई और ये पी टी ई एम नहीं है, पी टी ई एन है। ये बाय मिस्टेक मैंने एम लिख दिया है, एन है ये। तो इसका क्या काम होता है? इसका काम होता है inhibition of A K T signalling या सिग्नल्स। ए के टी सिग्नलिंग क्या है? ये कौन सा पाथवे है ए के टी सिग्नलिंग? इससे क्या होता है? ए के टी सिग्नलिंग पाथवे का काम है सेल को आगे सर्वाइव करने और ग्रोथ करने के लिए प्रमोट करना। तो पी टी ई एन जो है वो अल्टीमेटली कर क्या रहा है? सेल को सर्वाइव करवा रहा है या उसकी ग्रोथ करवा रहा है, मतलब उसको किसी भी तरीके से apoptosis होने से रोक रहा है। तो ये भी इन्वॉल्व हुआ इस केस में, जहाँ पर क्या होगा, apoptosis कम से कम होने लगेगा। फिर नेक्स्ट जो है और लास्ट जो है हमारा वो आता, आता है पी फिफ्टी थ्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है apoptosis में, या हम कह सकते हैं cancer प्रोड्यूस होने में। यहाँ पर क्या है, ये हमारा सेल साइकिल हमेशा की तरह मैंने बना दिया जी वन एस, जी टू और एम फेज। अब होगा क्या, ये जो आपका चेक पॉइंट है जी वन एस, इस चेक पॉइंट पर पी फिफ्टी थ्री, इस पी फिफ्टी थ्री ये डिसाइड करेगा कि करना क्या है। मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले कि माइटोजन डिसाइड करेंगे कि आगे भेजना है या नहीं भेजना है। तो अब इस केस में क्या होगा, पी फिफ्टी थ्री क्या करता है, मॉनिटर करता है कि डीएनए डैमेज कितना है सेल के अंदर। अगर सेल में डीएनए डैमेज है तो वो क्या करेगा। सबसे पहले तो पी फिफ्टी थ्री जो है वो एम डी एम टू के साथ में एक डायमर फॉर्म में या एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है। अब डीएनए डैमेज को मॉनिटर करके वो उससे अलग हो जाएगा पी फिफ्टी थ्री। अब ये पी फिफ्टी थ्री दो में से एक काम करेगा। सबसे पहले तो जज करेगा, डिसाइड करेगा कि डीएनए डैमेज किस हद तक है। अगर डीएनए डैमेज रिपेयरेबल है तो अगर उसने डिसाइड कर लिया कि डीएनए डैमेज जो है वो रिपेयरेबल है, रिपेयर हो सकता है और आगे चल के सेल आराम से सेल ग्रोथ या सेल साइकिल पूरा कर सकती है, तो उतनी को देर तक के लिए जब तक कि डीएनए रिपेयर हो रहा है तब तक के लिए सेल साइकिल रुक जाएगा। फिर जैसे ही डीएनए जो डैमेज डीएनए था वो ठीक हो जाएगा, रिपेयर हो जाएगा, उसके बाद आपका सेल साइकिल फिर से चालू हो जाएगा। तो इससे क्या हुआ, आपका जो ख़राब डीएनए था वो ठीक हो गया, तो सेल आराम से नॉर्मल ग्रोथ करेगी, उसमें कोई इशू कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन दूसरा केस क्या हो सकता है, अब डीएनए डैमेज कभी-कभी इरिपेयरेबल भी हो सकता है, मतलब उसमें रिपेयर करने की कोई गुंजाइश नहीं रहती। तो उस केस में क्या होगा, पी फिफ्टी थ्री इंड्यूस करेंगे apoptosis को। तो उससे क्या होगा कि जो आपका जेनेटिक मटेरियल है ख़राब जो हो चुका है वो आगे की सेल में जाएगा ही नहीं। बट cancer सेल में यही तो होता है, ख़राब डीएनए या ख़राब जेनेटिक मटेरियल भी उस सेल के अंदर चला जाता है जो आपकी नेक्स्ट सेल बन रही होती है। और इसी तरह से जो आपकी सेल होती है cancer की सेल, वो काम की नहीं होती, वो सिक, एक तरीके की सिक सेल होती है, क्योंकि उसमें जेनेटिक मटेरियल तो प्रॉपर है ही नहीं। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने ये समझा कि cancer कुछ नहीं है बट एक बैलेंस, एक बिगड़ा हुआ बैलेंस है between cell growth and apoptosis. हमारे बॉडी के अंदर सेल ग्रोथ और apoptosis बराबर से होनी चाहिए, मतलब कि जितनी सेल्स, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स बन रही हैं उतनी जो सिक अनहेल्दी सेल्स हैं उनको मर जाना चाहिए, उनका apoptosis हो जाना चाहिए। तो इससे क्या होगा, उनका एक बैलेंस बना रहेगा। लेकिन वो बैलेंस जब बिगड़ जाए, समझ लीजिए सेल ग्रोथ होती ही रहे और apoptosis ना हो, तो क्या होगा, नई सेल्स बनती रहेगी, पुरानी सेल्स मरेगी नहीं, तो अनहेल्दी हेल्दी सब एक साथ रहेंगे और उनके रहने के कारण जो है आपका क्या बन जाएगा, tumour बन जाएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा दोस्तों के साथ, और वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर जिसका नाम है Eduluminescence. Thanks for watching.